देश के पहले सूर्य मिशन आदित्य एल-1 के लिए काउंटडाउन शुरू हो चुका है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने शुक्रवार को बताया, भारत का पहला सौर मिशन आदित्य एल-1 शनिवार यानी 2 सितंबर को सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट पर आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्पेस सेंटर से लॉन्च किया जाएगा। साथ ही इसरो ने उन प्लेटफॉर्म की भी जानकारी साझा की है जहां शनिवार की सुबह ग्यारह बज के बीस मिनट से आदित्य एल-1 की लॉन्चिंग को लाइव देखा जा सकता है। आदित्य एल-1 की लॉन्चिंग से पहले इसरो के वैज्ञानिक की एक टीम शुक्रवार को आदित्य एल-1 mission के मॉडल के साथ तिरुमाला श्री वेंकटेश्वर मंदिर में पूजा अर्चना करने पहुंची। मिशन की सफलता के लिए प्रार्थना की इससे पहले इसरो प्रमुख एस सोमनाथ ने गुरुवार को बताया, इस मिशन का रिहर्सल भी सफलतापूर्वक कर लिया गया है। अब इस मिशन के लॉन्चिंग की तैयारी पूरी की जा चुकी है। मिशन के तहत इसरो सूर्य का अध्ययन करेगा, वहां से जुड़े रहस्य को जानने की कोशिश भी करेगा। चंद्रयान 3 मिशन के तहत ही आदित्य एल-1 mission भी लॉन्च करने के बाद सबसे पहले पृथ्वी की कक्षा में चक्कर लगाते हुए 15 लाख किलोमीटर का सफर तय करके सूर्य के एल वन पॉइंट पर पहुंचेगा। इसी पॉइंट पर चक्कर लगाते हुए आदित्य एल-1 सूर्य की सबसे बाहरी परत यानी कोरोना से निकलने वाली किरणों पर शोध करेगा। बता दें कि भारत ने अन्य देशों के सूर्य मिशन के मुकाबले इसे बहुत कम बजट में तैयार किया है। आदित्य एल-1 mission की लागत 380 करोड़ रुपए आई है। नासा ने जो अपना सूर्य मिशन भेजा था उसमें कुल 12,000 करोड़ रुपए खर्च हुए थे। वैज्ञानिकों के मुताबिक इस मिशन के तहत इसरो सूर्य की बाहरी परत कोरोना के आसपास के वायुमंडल की जांच करेगा। इसके अलावा सूर्य से निकलने वाली फ्लेयर्स, क्रोमोस्फेरिक और कोरोनल हीटिंग की भी स्टडी करेगा। सूर्य के आसपास की हवा, उसकी संरचना की भी जांच करेगा। पृथ्वी की तुलना में सूर्य 109 गुना ज्यादा बड़ा है। Bureau report, Dainik Bhaskar.